नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है दृष्टि जीके सीरीज, जिसमें हम आपके जीके को पूरे डिटेल में टॉपिक वाइज यहाँ पे कवर कर रहे हैं। इसके अंदर हम भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में पढ़ रहे थे। कल हमने इसकी पहली क्लास देखी जिसमें हमने कांग्रेस के गठन के बारे में बात करी, उससे रिलेटेड सभी तथ्यों को देखा। जैसा मैंने आपको कहा है, इस सीरीज में हम 1885 से लेकर पूरे 1947 तक के सभी घटनाक्रमों को सीक्वेंस में कवर करते हुए चलेंगे, टॉपिक वाइज चीजों को लिंक करते हुए चलेंगे। इससे पहले का जो घटनाक्रम है उसे हम मध्यकालीन के साथ ही कवर कर जाएंगे, जिसमें आपके विभिन्न एक्ट आएंगे, अठारह सौ सत्तावन का गदर आएगा, उन सबको भी हम जल्द आपको उनकी क्लासेस यहां पर देखने को मिलेंगी। आज हमारी राष्ट्रीय आंदोलन की ये सेकंड क्लास है और इसमें हम राष्ट्रीय आंदोलन के विभिन्न चरणों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। देखिए, जो भारत का राष्ट्रीय आंदोलन है उसे तीन चरणों में बांटा जाता है, ठीक है। कौन-कौन से चरण होते हैं? पहला चरण होता है उदारवादी चरण, जो आपके 1885 से 1905 के बीच चलता है। दूसरा चरण होता है उग्रवादी चरण, जो 1905 से लेकर 1919 के मध्य चलता है। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट होता है गांधीवादी चरण, जो आपके 1919 से लेकर 1947 तक चलता है। तो आज के वीडियो में बेसिकली हम जो आपके उदारवादी और उग्रवादी प्रमुख नेता हैं उनके बारे में सारी जानकारियों को देखेंगे, क्योंकि इस टाइम पीरियड के जो आपके नेता हैं, उदारवादी नेताओं की जानकारी हमें आगे जाकर के आगे का जो पूरा आंदोलन है उसमें बहुत कम जानकारी हमें मिलती है, चाहे वो सुरेंद्रनाथ बनर्जी हों, दादा भाई नौरोजी हों, गोपाल कृष्ण गोखले, सत्येंद्रनाथ टैगोर, इनकी हमें जानकारी कम मिलती है। तो उन सब का जो उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको यहीं पे कवर कर जाएंगे। उग्रवादी नेताओं की भी जानकारी हमें आगे मिलती तो है, लेकिन वो कम मिलती है, जिसमें आपके लाल बाल पाल और अरविंद घोष आते हैं। तो उनके भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पर कर जाएंगे। तो चलिए अब इसे आगे शुरू करते हैं। तो तीन विभिन्न चरण हैं, तीनों के आपने टाइम पीरियड ध्यान रखने हैं। सबसे पहले बात करते हैं उदारवादी चरण की। उदारवादी चरण 1885 से लेकर 1905 तक चला। जो उदारवादी नेता होते थे, उदारवादी गुट के नेता होते थे, इनका उद्देश्य होता था सुधार, ठीक है, कि किस तरीके से जो उस समय की प्रशासन व्यवस्था है उसमें सुधार कर पाए। इनकी कार्यप्रणाली क्या होती थी? लोकतांत्रिक तरीके से आंदोलन चलाना, ब्रिटिश शासन के अंतर्गत स्वशासन को प्राप्त करना, ये इनका उद्देश्य होता था। सुधार करना यहां पर मेन इनका ऑब्जेक्टिव होता था।
उदारवादी सुधारों में विश्वास रखते थे, क्रांति में ये विश्वास नहीं करते थे और ये अपनी मांगों को प्रार्थना पत्र के माध्यम से अंग्रेजों तक पहुंचाते थे। ठीक है, तो ये थे उदारवादी चरण की कार्य प्रणाली। अब हम इनके नेताओं के बारे में आगे देखेंगे, पहले उग्रवादी नेताओं के बारे में भी देख लेते हैं। प्रमुख नेताओं की बात करें, कौन-कौन से इनके प्रमुख नेता हैं? सुरेंद्रनाथ बनर्जी, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले, बदरुद्दीन तैयब जी, रास बिहारी घोष। देखिए बोस नहीं है, जिन्होंने वायसराय हार्डिंग के ऊपर 1912 में बम फेंका था वो रास बिहारी बोस थे। ये रास बिहारी घोष हैं। ये आपके नरम दल के नेता थे, यानी उदारवादी गुट के नेता थे, ये आपके गरम दल के थे। ठीक है, ए ओ ह्यूम कांग्रेस का संस्थापक, ये भी था नरमवादी। डब्ल्यू सी बनर्जी, सत्येंद्र नाथ टैगोर, इनके नाम ध्यान रखना, क्योंकि एक क्वेश्चन ऐसा भी बना देता है एग्जामिनर, आपको चार नाम दे देता है और कहता है बताइए इनमें से कौन उदारवादी नेता था, कौन उग्रवादी नेता था। ठीक है, दूसरा जो चरण था वो था उग्रवादी चरण, 1905 से लेकर 1919 के मध्य में चला। इनका मेन उद्देश्य होता था स्वराज, और इनकी कार्यप्रणाली क्या होती थी? अपनी मांग के लिए अहिंसात्मक आंदोलन व प्रदर्शन करते थे। ठीक है, तो जो उदा उग्रवादी नेता होते थे वो कहते थे कि प्रार्थना करके कुछ नहीं मिलेगा, आपको आंदोलन करना पड़ेगा, बहिष्कार करना पड़ेगा, हड़ताल करनी पड़ेगी। तो इन सब चीजों में ये विश्वास करते थे। ठीक है, और उद्देश्य क्या था? स्वराज का उद्देश्य था। प्रमुख उग्रवादी नेताओं की बात करें जो गर्म दल के नेता थे आपके लाल, बाल, पाल और अरविंद घोष, इनके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। जो आपका तीसरा प्रमुख चरण है वो है आपका गांधीवादी चरण, 1919 से लेकर 1947 तक। और इस काल में जितने आपके सारे फेमस नेता हुए, चाहे महात्मा गांधी हो, जवाहरलाल नेहरू हो, सरदार पटेल हो, ये सब किस चरण के थे? गांधीवादी विचारधारा के थे, गांधीवादी चरण से संबंधित है। तो गांधीवादी नेता पूछेगा तो आप बता देंगे, उदारवादी पूछेगा हमने ऊपर नाम देखे जो प्रमुख हैं, और उग्रवादी नेताओं के भी हमने नाम देखे। एक और कैटेगरी यहां पर बनाई जाती है क्रांतिकारी आंदोलन। बीच बीच में क्रांतिकारी आंदोलन भी भारत में चले और क्वेश्चन आता है बताइए क्रांतिकारी नेता इनमें से कौन थे। क्रांतिकारी वे नेता थे जिनका उद्देश्य था, जैसे जो गर्म दल वाले नेता थे या उग्रवादी जो नेता थे उनका उद्देश्य क्या था? मांग के लिए अहिंसात्मक आंदोलन। तो जो क्रांतिकारी नेता थे ये हिंसा का भी सहारा लेते थे, जिसमें आपके भगत सिंह आते हैं, राजगुरु आते हैं, चंद्रशेखर आजाद आते हैं, ये सारे क्रांतिकारी गुट के नेता थे। ये विभिन्न चरण हैं, कौन किस दल से था, कौन किस चरण से था, ये आपसे पूछा जाता है। ठीक है, अब बात करेंगे जो हमारा मेन पार्ट है उसके बारे में।
गांधीवादी चरण आपके सत्य अहिंसा पर आधारित होता था, कॉमन चीज है। अब प्रमुख नेताओं के बारे में उनसे रिलेटेड जो आपके सारे फैक्ट हैं वो एक जगह पर आपको मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले बात करेंगे उदारवादी नेताओं के बारे में। पहले नेता हैं सुरेंद्र नाथ बनर्जी। सिविल सेवा से बर्खास्त होने वाले पहले भारतीय कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। सिविल सर्विसेज आंदोलन का इन्होंने नेतृत्व किया था। देखिए उस समय की ये बात है जब आपका वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था। इसके अलावा इन्होंने सिविल सेवाज में सुधार के लिए इन्होंने आंदोलन चलाया, सिविल सर्विसेज आंदोलन करके बाद में इनको बर्खास्त किया गया। तो ये क्वेश्चन आता है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के विरोध में नेतृत्व किसने किया था? तो एक्ट आता है 1878 में और उस समय जो प्रमुख नेता थे वो बनर्जी थे, इन्होंने विरोध का नेतृत्व किया था। तो सिविल सर्विसेज आंदोलन चलाने का श्रेय भी किसको है? इनको है। कलकत्ता के एल्बर्ट हॉल में इंडियन एसोसिएशन भारत संघ की इन्होंने स्थापना करी 1876 में, जिसमें इनके साथी आनंद मोहन बोस थे। और ये संस्था कितनी इंपॉर्टेंट है, कल हमने इसके बारे में देखा था कि इस संस्था को कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्था कहा जाता है। 1877 में नेटिव प्रेस एसोसिएशन का इन्होंने स्थापना करा दिल्ली के अंदर। 1895 और 1902 दो बार ये कांग्रेस के अध्यक्ष रहे सुरेंद्र नाथ बनर्जी। और जैसा मैंने आपको कल भी कहा था, कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन था उसमें ये शामिल नहीं हुए थे। पूरा हमने वहां पर कॉन्सेप्ट को समझा था। जो इनकी इंडियन एसोसिएशन है इसका विलय कांग्रेस में कब हुआ? 1886 में हुआ, ठीक है। 1921 में बंगाल के स्वास्थ्य मंत्री बनने वाले पहले भारतीय बने सुरेंद्र नाथ बनर्जी। बंगाल में स्वास्थ्य मंत्री इससे पहले सारे अंग्रेज होते थे, पहला भारतीय कौन था? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। इनकी एक फेमस किताब है, पुस्तक है इनकी अ नेशन इन मेकिंग। बहुत बार ये पेपरों में आई है। A nation in the making किसकी किताब है? सुरेंद्र नाथ बनर्जी की है। इन्होंने एक पत्रिका की भी शुरुआत करी थी, बंगाली पत्रिका। पत्रिका का नाम था बंगाली। और इसी पत्रिका में इन्होंने एक लेख लिखा था 1883 में, जिसकी वजह से इनको 2 महीने की जेल भी हुई थी। तो ये पत्रिका भी फेमस है। बंगाली पत्रिका का संपादन किसने किया? सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने किया। और इस किताब का नाम भी आपने याद रखना है, ठीक है। तो ये हमने सुरेंद्र नाथ बनर्जी से जुड़े हुए सभी तथ्यों को देखा। अगले जो इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं वो हैं आपके गोपाल कृष्ण गोखले। इनके बारे में अब देखते हैं। गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक गुरु कौन थे? इनके राजनीतिक गुरु हैं महादेव गोविंद रनाडे, और रनाडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। किसके गुरु हैं? गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु हैं।
ये महात्मा गांधी और जिन्ना के राजनैतिक गुरु हैं। जो गोखले हैं महात्मा गांधी के साथ साथ जिन्ना के भी गुरु थे। प्रश्न आता है, अलग अलग पूछा जाता है। महात्मा गांधी का नाम तो बहुत बार पूछा गया, उनके राजनैतिक गुरु कौन थे? गोखले थे। लेकिन आपने जिन्ना का नाम भी याद करना है, इसके भी कौन थे? गोखले थे। 1905 में servant of India society, Bharat Sevak Samaj की स्थापना इन्होंने करी। जो Indian servant of India society है, इसके संस्थापक कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। 1905 में करते हैं और इसकी स्थापना इन्होंने बंबई में करी थी। 1905 में कांग्रेस के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता भी यही करते हैं, ठीक है। जो बनारस अधिवेशन काफी फेमस अधिवेशन था 1905 का, क्योंकि वह दौर उस समय स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत का था, आपके बंगाल विभाजन का दौर था। तो उस अधिवेशन में जहां पर स्वदेशी आंदोलन से जुड़ा पहला प्रस्ताव पारित हुआ वो बनारस अधिवेशन था, जिसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? गोपाल कृष्ण गोखले। 1912 में गठित शाही आयोग के सदस्य भी कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे। 1912 में एक आयोग बनाया गया था, शाही आयोग, जिसके अध्यक्ष इस्लिंगटन थे और इसके सदस्य भी शामिल कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। इनको कुछ उपाधियां, कुछ नाम दिए गए हैं, वो देख लेते हैं किसने क्या नाम दिया। महात्मा गांधी ने इनको पुण्य आत्मा गोखले कहा। जो जिन्ना थे इन्होंने इसको ऋषि गोखले कहा। स्वशासन का दूत इनको मोतीलाल नेहरू ने कहा और भारत का रत्न इनको तिलक ने कहा। तो चार इंपॉर्टेंट उपाधियां इनको पुण्य आत्मा किसने कहा? महात्मा गांधी ने। ऋषि किसने कहा? जिन्ना ने। सुशासन का दूत मोतीलाल नेहरू ने कहा। भारत का रत्न तिलक ने कहा। ठीक है, ये जो आपके फैक्ट हैं, जैसा मैंने आपको पहले वीडियो में भी कहा, सिर्फ एक बुक के नहीं होते, दृष्टि जीके के ऊपर ही आपकी बेस्ड है, लेकिन फैक्ट आपके अलग-अलग किताबों के सभी इंपॉर्टेंट बुक्स के यहाँ पर आपको उनका मिक्सचर बिल्कुल टू द पॉइंट देखने को मिलता है। एक और इनको उपाधि दी गई या नाम दिया गया था सचिव मॉर्ले। जो भारत सचिव था मॉर्ले, इसने गोपाल कृष्ण गोखले को एक ताल ठोकने वाला चिमटा कहा था। तो ये क्वेश्चन भी अभी तक बना नहीं है, लेकिन बन सकता है। ठीक है, अगले हैं दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी की बात करें, भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन, भारत के ग्लैडस्टोन कहे जाते हैं। और ये क्यों कहे जाते हैं, हमने कल समझा था कि जब कांग्रेस की स्थापना हुई 1885 में, ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? ग्लैडस्टोन था। और ग्लैडस्टोन को ब्रिटेन का ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है। ठीक है, काफी समय तक ये वहां के प्रधानमंत्री रहे थे। अब क्योंकि इसे भारत ब्रिटेन का ग्रैंड ओल्ड मैन कहते हैं, इसीलिए, और दादा भाई नौरोजी को भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन कहते हैं, तो इनको भारत का ग्लैडस्टोन भी कहा जाता है। ठीक है, स्कूली शिक्षण के समय अंग्रेजी अध्यापक ने इन्हें भारत की आशा की संज्ञा दी थी। तो भारत की आशा किसको कहा गया था उनके बचपन में? दादा भाई नौरोजी को कहा गया था। रास्त गोफ्तार, सत्यवादी और इंडिया समाचार पत्रों का संपादन इन्होंने किया था। जो दादा भाई नौरोजी थे, इनका समाचार पत्र काफी फेमस समाचार पत्र है रास्त गोफ्तार, ठीक है। यह पत्र इन्होंने अठारह सौ इक्यावन में निकाला और ये सबसे ज्यादा पूछा गया है इनसे जो क्वेश्चन पत्रों से आता है, ठीक है। सत्यवादी इन्हीं का पत्र था, इंडिया इन्हीं का पत्र था, ये सारे पत्र आपके गुजराती पत्र होते थे। अठारह सौ बावन में इन्होंने बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना करी। बॉम्बे एसोसिएशन बॉम्बे की पहली राजनीतिक संस्था थी और इसकी स्थापना कौन कर रहे हैं? दादा भाई नौरोजी कर रहे हैं अठारह सौ बावन में। इंग्लैंड में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की इन्होंने स्थापना करी अठारह सौ छियासठ में, ठीक है। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन कहाँ बनी थी? ये लंदन में बनी थी और इसके संस्थापक कौन है? दादा भाई नौरोजी। भारतीय सुधार समिति, इसका गठन भी इंग्लैंड में किया गया, इन्हीं के नेतृत्व में किया गया था अठारह सौ सतासी में। अठारह सौ बयानवे में लिबरल पार्टी के टिकट पर फिंसबरी से ब्रिटिश संसद के सदस्य बने थे। तो किस पार्टी से चुनाव लड़े? Liberal party. कौन से वर्ष में लड़े? अठारह सौ बयानवे। कहां से लड़े? फिंसबरी से, और चुनाव जीत गए थे। ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय या यूं कहें पहले एशियाई व्यक्ति थे दादा भाई नौरोजी। इनकी एक फेमस किताब है poverty and un British rule in India. किताब कई बार पेपर में आई है। इसी किताब में इन्होंने जो धन पलायन का सिद्धांत था उसको दिया था, ठीक है। अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे, उन्नीस सौ छह, तीन बार कांग्रेस की अध्यक्षता करते हैं दादा भाई नौरोजी। उन्नीस सौ छह के कोलकाता अधिवेशन में ही पहली बार स्वराज शब्द का इस्तेमाल हुआ था। देखिए ये वाला जो अधिवेशन था उन्नीस सौ छह का, यहीं पर पहली बार स्वराज शब्द का इस्तेमाल हुआ और उसकी अध्यक्षता कौन कर रहे हैं? दादा भाई नौरोजी कर रहे हैं। तो दादा भाई नौरोजी को लेकर आपके जितने इंपॉर्टेंट बातें थी वो सब हमने यहाँ पर देखी। अगले व्यक्ति हैं सत्येंद्र नाथ टैगोर। सत्येंद्र नाथ टैगोर की बात करें, ये देवेंद्र नाथ टैगोर के पुत्र थे और रविंद्रनाथ टैगोर के बड़े भाई का नाम था सत्येंद्र नाथ टैगोर। इनको लेकर एक ही क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट है, वो ये वाला है। 1863 में इन्होंने इंडियन सिविल सर्विस की परीक्षा को पास किया और इस परीक्षा को पास करने वाले ये पहले भारतीय बने थे, ठीक है। तो इनको लेकर ये वाला क्वेश्चन याद करना है। सिविल सर्विस को पास करने वाले पहले भारतीय थे सत्येंद्र नाथ टैगोर और सिविल सर्विस से बर्खास्त किए जाने वाले पहले भारतीय या पहले अधिकारी थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी, ठीक है। दोनों में कंफ्यूजन नहीं करना है।
अगले व्यक्ति हैं फिरोज शाह मेहता। इनको लेकर भी एक ही क्वेश्चन आता है, बेसिकली दो क्वेश्चन आते हैं। पहला, ये आपके नरमवादी नेता थे यानी उदारवादी नेता थे, और दूसरा बॉम्बे क्रॉनिकल नामक समाचार पत्र किसने निकाला? तो बॉम्बे क्रॉनिकल नामक समाचार पत्र फिरोज शाह मेहता के द्वारा निकाला गया था। ठीक है, अगला है एओ ह्यूम। इसके बारे में हमने डिटेल कल देख लिया था, इसके पूरे परिचय को देखा था। कुछ इंपॉर्टेंट बातें उनको यहां पर फिर से देख लेते हैं। सेवानिवृत्त ब्रिटिश सिविल अधिकारी है, स्कॉटलैंड का निवासी है, कांग्रेस का संस्थापक है, 1907 तक कांग्रेस का सचिव रहा और इसे हर्मिट ऑफ शिमला, शिमला का संत भी कहते हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट इसके पॉइंट हैं, कल हमने इसको डिटेल में देखा था। अगले हैं हमारे प्रमुख garampanthi नेता, उग्रवादी नेता। ठीक है, अब उनके बारे में जानेंगे। सबसे पहले garampanthi नेताओं में आते हैं बाल गंगाधर तिलक। इनके कुछ अन्य नाम हैं, इनको लोकमान्य तिलक कहते हैं, इनको हिंदू राष्ट्रवाद के पिता के रूप में भी जाना जाता है। किसको? बाल गंगाधर तिलक को। महाराष्ट्र में क्रांतिकारी आंदोलन का जनक ये भी किसको माना जाता है? लोकमान्य तिलक को माना जाता है। लोकमान्य तिलक ने ही गणपति उत्सव की शुरुआत करी अठारह सौ तिरानवे में, इनके द्वारा ही शिवाजी उत्सव की शुरुआत करी गई अठारह सौ पिचानवे में। तो क्वेश्चन आता है, बताइए गणपति उत्सव, शिवाजी उत्सव की शुरुआत किसने करी? आप कहेंगे बाल गंगाधर तिलक। वर्ष भी याद करना। इन्होंने कुछ समाचार पत्रों का यहां पर प्रकाशन भी किया, जैसे मराठा समाचार पत्र और केसरी समाचार पत्र। ये दोनों समाचार पत्र किसने निकाले? बाल गंगाधर तिलक ने। जो मराठा समाचार पत्र था ये अंग्रेजी में आता था और जो केसरी समाचार पत्र था ये मराठी में आता था। कई बार इनकी लैंग्वेज पूछी गई है। ठीक है, एक और फैक्ट यहां पर याद कर लीजिए, जो मराठा समाचार पत्र था ये एक साप्ताहिक पत्र था और केसरी जो था ये एक दैनिक पत्र था। हो सकता है पूछ ले, लैंग्वेज तो बहुत बार पूछी गई है कौन सा पत्र किस भाषा में आता था, ठीक है, लेकिन इसको भी याद करना। वैलेंटाइन शिरोल, इसकी एक किताब है जिसका नाम है इंडियन अनरेस्ट, और इसी वैलेंटाइन शिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक या भारतीय अशांति का जनक कहा था। तो किताब का नाम याद करेंगे इंडियन अनरेस्ट, किसकी है? वैलेंटाइन शिरोल की। वैलेंटाइन शिरोल बेसिकली एक पत्रकार था और इसने एक किताब लिखी जिसका नाम था इंडियन अनरेस्ट, और इसी किताब में इसने तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा। तो ये क्वेश्चन भी आता है, ठीक है। बाद में इसी शिरोल के ऊपर बाल गंगाधर तिलक ने मानहानि का केस भी किया था। क्वेश्चन आता है कि इनमें से किस नेता ने वैलेंटाइन शिरोल पर मानहानि का केस किया? वो थे बाल गंगाधर तिलक।
अठारह सौ सत्तानवे में राजद्रोह का आरोप लगा बाल गंगाधर तिलक पर और इनको 18 महीने की जेल हुई। अब इस क्वेश्चन को ध्यान रखना। देखिए दूसरा जो पॉइंट है यहां पर, पहले इसको देखते हैं। 1908 में इन पर दोबारा से राजद्रोह का आरोप लगा और तब इनको 6 वर्ष की सजा हुई। मांडले जेल जो कि बर्मा में है, ये 6 वर्षों तक रहे। हम सभी जानते हैं कि बाल गंगाधर तिलक को 6 साल की सजा हुई। 1908 से लेकर 1914 तक ये जेल में रहे। क्वेश्चन आता है ये पहली बार जेल कब गए या पहली बार इन पर राजद्रोह कब लगा, तो आपने 1908 नहीं बताना, आपने अठारह सौ सत्तानवे बताना है। तब इनको 18 माह की जेल हुई थी, बाद में 6 साल की जेल हुई। और किस जेल में इनको रखा गया था? मांडले जेल में, जो कि वर्तमान बर्मा म्यांमार में पड़ती है, वहां इनको रखा गया था। कुछ इनकी इंपॉर्टेंट किताबें हैं जैसे गीता रहस्य। जब ये 6 वर्षों तक मांडले जेल में रहे, इसी दौरान इन्होंने गीता रहस्य नामक किताब लिखी। एक और इनकी इंपॉर्टेंट किताब है Arctic home of the Aryan. ये किताब भी किसकी है? बाल गंगाधर तिलक की है। एक इनका फेमस स्टेटमेंट है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। कब कहा था? लखनऊ अधिवेशन 1916 में कहा था। किसका कथन है? बाल गंगाधर तिलक का। ठीक है, अगले गरम दल के नेता या हम कहें उग्रवादी नेता थे लाला लाजपत राय। इनको पंजाब केसरी या शेरे पंजाब के नाम से जाना जाता है। ठीक है, पंजाब का शेर, शेरे पंजाब, पंजाब केसरी किसको कहते हैं? लाला लाजपत राय। इनकी एक फेमस किताब है अनहैप्पी इंडिया। ये किताब बहुत बार पेपर में आई है। ठीक है, इन्होंने एक अंग्रेजी पत्रिका का भी संपादन किया जिसका नाम था द पीपुल. द पीपुल नामक अंग्रेजी समाचार पत्र किसने निकाला? लाजपत राय के द्वारा निकाला गया। लाला हंसराज के साथ मिलकर लाहौर में इन्होंने दयानंद एंग्लो वैदिक विद्यालय डीएवी की स्थापना करते हैं। तो किसने स्थापित किया? लाला लाजपत राय और लाला हंसराज। 1920 में All India Trade Union Congress के पहले अध्यक्ष भी यही बने थे। ठीक है, All India Trade Union Congress 1920 में बनती है और इसके पहले अध्यक्ष किसको बनाया गया था? इन्हीं को बनाया गया था। ठीक है, 1920 में ही कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष भी बने। तो कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले गरम दल के पहले नेता भी कौन थे? लाला लाजपत राय थे। साइमन कमीशन के विरोध करते समय लाहौर में लाठियां पड़ने से गंभीर रूप से घायल हुए और बाद में 17 नवंबर 1928 को इनका निधन हो गया। तो इनका निधन घायल होने से हुआ। घायल ये लाठी से हुए थे। लाठी इन्होंने साइमन कमीशन के विरोध में खाई थी। और साइमन कमीशन के खिलाफ जो फेमस नारा था उस समय, साइमन गो बैक। तो कई बार क्वेश्चन आता है साइमन गो बैक का नारा किसने दिया, तो आप इन्हीं का नाम वहां पर बताएंगे। इन्होंने एक फेमस स्टेटमेंट भी दिया कि मेरे शरीर पर किया गया एक एक आघात ब्रिटिश साम्राज्यवाद के ताबूत पर कील साबित होगी। तो यह स्टेटमेंट भी किसका है? लाला लाजपत राय का है। ठीक है, अगले हैं विपिन चंद्र पाल, इनको लेकर देखते हैं इनसे क्या-क्या क्वेश्चन आते हैं। विपिन चंद्र पॉल ने विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित करने के लिए स्वयं एक विधवा से इन्होंने विवाह किया था। तो क्वेश्चन आ जाएगा, बताइए कौन से ऐसे उग्रवादी नेता थे या कौन से ऐसे भारतीय नेता थे जिन्होंने विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित के लिए खुद एक विधवा से विवाह किया, तो आप बिपिन चंद्र पॉल का नाम बताएंगे। इन्होंने परिदर्शक नामक एक पत्रिका का प्रकाशन भी किया। तो परिदर्शक किसकी है? बिपिन चंद्र पॉल की है। और इनकी एक फेमस किताब है मेरे जीवन और साथ में एक और किताब समय की यादें। तो ये दोनों किताबें भी बिपिन चंद्र पॉल की हैं, ठीक है। अगले हैं और गरम दल के काफी फेमस नेता हैं अरविंदो घोष या अरविंद घोष जिनको कहते हैं। अब इनसे रिलेटेड तथ्यों को देखेंगे। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अरविंद घोष ने किया था। काफी फेमस सिद्धांत है निष्क्रिय विरोध का सिद्धांत, किसने दिया है? अरविंद घोष ने। अलीपुर षड्यंत्र केस में इन्हें गिरफ्तार किया गया था। 1907-8 में होता है आपका अलीपुर षड्यंत्र केस, इसे मुरारीपुर षड्यंत्र केस या मानिक टोला षड्यंत्र भी कहा जाता है, ठीक है। तो इस केस में कई सारे युवाओं को गिरफ्तार किया गया, कई सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें अरविंद घोष भी शामिल थे। इनका बचाव चितरंजन दास के द्वारा किया गया था। तो इनकी पैरवी कौन करते हैं? सी आर दास करते हैं। रिहा होने के बाद इन्होंने संन्यास ले लिया राजनीति से और पौंडीचेरी में ओरविल आश्रम की स्थापना करी। अब ये वाला क्वेश्चन आपने कई बार देखा होगा कि ओरविले आश्रम कहाँ है? पौंडीचेरी में है। 1916 में इसे बनाया गया था और अरविंद घोष ने बनाया था, ठीक है। अलीपुर षड्यंत्र केस से जब वो रिहा होकर आए तो उन्होंने संन्यास ले लिया राजनीति से और फिर वो पौंडीचेरी में जाकर रहने लगे। कुछ इन्होंने यहाँ पर रचनाएं करी हैं, इनकी पत्रिकाएं हैं जैसे युगांतर, कर्मयोगी, धर्म, ये सारी पत्रिकाओं के संपादक कौन थे? अरविंद घोष थे। इनकी एक फेमस किताब है लाइफ डिवाइन, जो कि इनकी आत्मकथा है और बहुत बार ये पेपर में आई है। इसके अलावा एसेज ऑन गीता और सावित्री, ये भी इन्हीं की फेमस किताबें हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको अरविंदो घोष से याद करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो आज हमने राष्ट्रीय आंदोलन का सेकंड वीडियो देखा और इसमें बेसिकली हमने क्या चीज़ों के बारे में पढ़ी। आज हमने घटनाक्रम को आगे नहीं बढ़ाया, आज हमने उदारवादी और उग्रवादी जो प्रमुख नेता थे उनके व्यक्तित्व से जुड़े हुए, उनसे जुड़े हुए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पर कवर किया, ठीक है। क्योंकि इन नेताओं का उल्लेख हमें आगे अब कम देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में हमने उन सबसे जुड़े हुए किसने क्या काम किया, किसने कौन सी संस्था कहां पर बनाई, कब बनाई, कौन सी पत्रिका, कौन सी किताब, उस सबको हमने देख लिया। आगे गांधीवादी चरण में हम सारे नेताओं के जो इस काल के नेता थे, क्रांतिकारी नेता थे, उनके बारे में तो हम सारा घटनाक्रम में पढ़ेंगे ही।
तो वो आपको आने वाले वीडियोस में इन नेताओं के बारे में जानकारी मिल जाएगी। इस दो चरणों के नेताओं की जानकारी नहीं मिलती तो आज हमने उनके व्यक्ति परिचय को आप कह सकते हैं कवर किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को Subscribe करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे बंगाल विभाजन और स्वदेशी आंदोलन के बारे में। Thank you friends.